अस्सलाम वालेकुम आज हम लेके आए बहुत ही मज़ेदार सी watermelon drink की रेसिपी। तो यहाँ पर हमने watermelon drink बनाकर रेडी की है। बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही यूनिक और बनाने में आसान है। जब भी आपका मन करे गर्मियों में इस तरह से आप बना सकते हैं और एंजॉय कर सकते हैं। तो चलो देखते हैं रेसिपी। सबसे पहले हमने लिया है watermelon. तो यहाँ पर डेढ़ किलो का watermelon ये है। टोटल हमने तीन किलो का watermelon लिया है, उसमें से ये हाफ़ ले लिया है। इसको हम कट कर लेंगे और इसको हम छील भी लेंगे। तो ये है ना watermelon का छिलका, अगर वाइट पार्ट ज़्यादा भी आता है ना तो भी चल जाता है, क्योंकि हमको इसका juice बनाना है ना। तो वाइट पार्ट भी आएगा तो भी चल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर इसको हम कट कर लेते हैं। तो watermelon हमेशा देख के लिए जितना मीठा हो उतना ज़्यादा अच्छा हमारा ये ड्रिंक बनकर रेडी होता है watermelon juice, ठीक है। तो यहाँ पर हमने ये कट कर लेंगे और फिर इसको हम छील लेंगे। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और फैमिली और फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें। इंस्टा और फेसबुक की लिंक हमारे डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, वहाँ से भी आप हमको फॉलो कर सकते हैं। और नई नई रेसिपी हमारे चैनल पर आते रहते हैं तो आप ज़रूर देखते रहिएगा। तो यहाँ पर हमने इसको छीलना है अच्छी तरह से, यहाँ पर देख सकते हैं। तो यहाँ पर सारा watermelon हमने छील लिया है। तो इसको अब हम कट करेंगे। इसके बीज हम नहीं निकालेंगे क्योंकि इसको मिक्सर में ग्राइंड करना है ना, तो बीज भी इसी के साथ साथ बारीक हो जाएंगे। तो आप फ़िक्र ना करें, इसीलिए वीडियो बराबर से पूरी तरह देखते रहिए, स्टेप बाय स्टेप आपको पता चल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर watermelon हम कट कर लेते हैं और फिर इसको मिक्सी में पीस लेने वाले हैं। तो watermelon तो सभी को बहुत ज़्यादा ही पसंद आता है, गर्मियों में बहुत ज़्यादा लोग शौक़ से खा सकते हैं और इसके इस तरह से आप ड्रिंक भी बना सकते हैं, तो ये और ज़्यादा अच्छा लगता है। पूरे दिन के लिए आप इसकी ड्रिंक बनाकर रेडी कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमने ये watermelon को कट कर लिया, अब इसको मिक्सी की जार में डालेंगे, ठीक है। जो भी आपके पास जूसर का ग्लास हो ना तो उसमें डाल दिए। पानी हम बिल्कुल नहीं डालेंगे, इसके अंदर डालेंगे सत्रह से अठारह पुदीने के पत्ते, अच्छे से धो दें और ये डाल देंगे हम। अब इसके साथ जाएगी शक्कर। तो शक्कर अगर आपको नहीं चाहिए तो आप स्किप कर सकते हैं, लेकिन थोड़ा सा मीठा होना चाहिए ना watermelon juice, तो इसके लिए हमने तीन टेबलस्पून भरकर शक्कर डाली है। आप ज़्यादा कम कर सकते हैं आपके मीठे के हिसाब से, ठीक है। तो यहाँ पर शक्कर डाल दी है। अब डालेंगे इसमें काला नमक। तो हाफ़ चम्मच हमने डाला है काला नमक और थोड़ा सा है ना, मतलब दो से तीन पिंच डाला है हमने सफ़ेद वाला जो रेगुलर नमक आता है वो डाल देंगे और इसको हम पीस लेंगे बिना पानी के, पानी बिल्कुल नहीं डालना है और इसको इसी तरह हम पीस कर रेडी करेंगे। तो यहाँ पर हमारा ये juice रेडी हो चुका है, आप देख सकते हैं, है ना। तो अब इसको हम छान लेंगे क्योंकि इसमें बीज भी थी और इसमें रेशे भी आ जाते हैं, तो इसको हम छान लेते हैं किसी भी छन्नी से।
छानने से हमको एकदम प्योर juice मिल जाता है, बिल्कुल अंदर कोई लम्स कोई भी चीज़ें नहीं आती है, ठीक है। तो यहाँ पर देख सकते हैं इसको हमने छान लिया है। पुदीना भी था ना इसके अंदर, तो एकदम बारीक हो जाता है तो अच्छा लगता है। तो यहाँ पर ये हम हटा देते हैं और ये juice हमारा रेडी है। अब लेंगे हम ग्लासेस, जितने मेंबर्स हो उतने ग्लासेस आप ले सकते हैं। इसके अंदर डालेंगे हम तीन से चार पुदीने के पत्ते और नींबू डाल देंगे एक एक स्लाइसेस, ऐसे इस तरह से स्लाइसेस हमने कट किए हैं, ये दो स्लाइसेस डाल देंगे। थोड़ी सी शक्कर डाल देंगे, बिल्कुल थोड़ी सी पाव चम्मच के करीब, ताकि ये जो क्रश करेंगे ना हम तो उसको थोड़ा सा अच्छे से क्रश होने में मदद मिले, पत्ते और जो juice है ना हमारा लेमन उसके लिए, ठीक है। तो यहाँ पर हम किसी भी बेलन से या जो भी आपके पास हो ना उससे आप इस तरह से क्रश करें, ताकि नींबू का भी जो फ्लेवर है वो भी आए, पुदीने का फ्लेवर है वो भी आ जाए, ठीक है। इस तरह से नींबू का फ्लेवर बहुत ही अच्छा लगता है watermelon में। आप थोड़ा सा juice भी डाल सकते हैं, इस तरह नहीं करना है तो आप नींबू का रस निकालें और थोड़ा-थोड़ा एक एक टीस्पून डाल सकते हैं एक एक ग्लास के अंदर, तो उससे भी बड़ा अच्छा लगता है। तो यहाँ पर अब हम डालेंगे हमारा watermelon juice. तो पाव ग्लास से थोड़ा सा ज़्यादा हमने लिया है, इस तरह से देख सकते हैं ना, बहुत ही गाढ़ा है हमारा watermelon juice. अब इसके अंदर हम बर्फ़ डाल देंगे खूब सारी, जितना भी आपको ठंडा पसंद हो उस तरह से बर्फ़ डाल देंगे, ये आइस क्यूब्स। और अब इसके अंदर डाल देंगे हम ये प्लेन वाला सोडा। तो ये हम ग्लास में ऊपर जितनी जगह है उतना डाल देंगे। पाव कप के करीब हमने watermelon juice लिया है और बाकी हमने सोडा ऐड किया है। अब इसके अंदर डालेंगे हम आइस क्यूब और इसको हम ठंडा ठंडा बिल्कुल मज़ेदार सा सर्व कर लेंगे। बिल्कुल अच्छी सी हमारी ये summerdrink बनकर रेडी हो जाती है। तो आप भी इस तरह से ज़रूर बनाकर ट्राई कर सकते हैं। तो कैसी लगी आपको ये रेसिपी ज़रूर कमेंट करके बताना, और अच्छी लगे तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।